जब एक तरफ बॉक्स ऑफिस पे कोई फिल्म एक दिन में 100 करोड़ से ज़्यादा की कमाई करती है, तब 99% चांसेस बनते हैं कि उसके सामने क्लैश करने वाली दूसरी फिल्म बुरी तरह कुचल जाएगी। 100 की जगह 99 क्यों बोला, यही सोच रहे हो ना, क्योंकि वो 1% पे sam bahadur खड़ी है। दोस्त, जिंदगी में हर काम पैसा बनाने के लिए नहीं होता, इज्जत 100 करोड़ से भी ज्यादा महंगी चीज है। कहानी उस इंसान की है जिसको सेकेंड वर्ल्ड वॉर में 1 2 3 नहीं पूरी 9 गोलियां मारी गई सामने से, डॉक्टर ने भी इलाज करने से मना कर दिया। उस वक्त जानते हो इन्होंने क्या बोला? कुछ नहीं, बस गधे ने लात मार दी होगी। अब समझे इनके नाम में बहादुर क्यों लिखा गया। एक किस्सा और सुनो, देश की सबसे खतरनाक प्राइम मिनिस्टर जिनसे खुद इतिहास भी डरता है, मैडम इंदिरा गांधी, जो इंडिया इज इंदिरा का नारा लेकर आई थी, उनके सामने आंखें झुकाकर बात करने वाले बड़े बड़े मिनिस्टर्स और मानेकशॉ ने उनको स्वीटी कहकर बुलाया था। ये दो बातें सुनकर जब आपका दिमाग हिल गया तो सोचो पूरे 2 घंटे इस इंसान के बारे में देखने को मिलेगा तो क्या मस्त पैसा वसूल फिल्म बनेगी ना। तो बॉस, आपका सोचना 50% सही है, 50% गलत। ऐसा इसलिए क्योंकि sam bahadur जैसी फिल्में हर किसी को पसंद नहीं आती। उसका सिंपल सा रीजन है, स्कूल में हिस्ट्री क्लास के अंदर कुछ बच्चे सो जाते थे, वो आदत आज भी वैसी होगी और थिएटर में पक्का नींद आएगी। लेकिन जो हिस्ट्री क्लास में जाकर सुनी गई बातों को इमेजिन करता था, उन सभी ख्यालों को शक्ल देने का काम किया है sam bahadur ने। एक स्मार्ट फिल्म जिसको देखने के लिए सिर्फ आंखें नहीं दिमाग भी चलाना पड़ेगा, वो सिनेमा जिसको सिर्फ एंटरटेनमेंट समझने की भूल मत करिएगा। फिल्म बोरिंग है क्या, ये सबसे बड़ा सवाल है काफी लोगों के दिमाग में। स्क्रीन प्ले के बारे में पूछ रहे हो तो जवाब शायद हाँ हो सकता है कुछ लोगों के लिए, लेकिन कंटेंट की बात कर रहे हो अगर तो 1% भी बोरिंग नहीं है। हर सीन में कहानी कुछ इंटरेस्टिंग लेकर आती है, बिल्कुल टाइम पास नहीं किया जाता। हाँ, एक चीज थोड़ा खटक जाएगी क्योंकि फिल्म का नाम sam bahadur है तो पर्सनल कहानी उनकी ज्यादा होनी चाहिए थी, टाइटल के साथ इंसाफ ऐसे ही होता। जबकि फिल्म इंडिया की हिस्ट्री पर ज्यादा फोकस डालती है, मतलब सैम मानेकशॉ का कनेक्शन हिस्ट्री के साथ, ये सब तो हम बुक्स में भी पढ़ सकते थे, जैसे पान सिंह तोमर है या फिर भाग मिल्खा भाग जैसी क्लासिक मूवीज, वो ऐसी बातें बाहर निकालती हैं जो इंटरनेट पर पढ़ने को नहीं मिलेंगी। sam bahadur इंटरनेट वाली बातों को जोड़कर एक फिल्म की शक्ल देती है, बट मानेकशॉ के सीक्रेट्स रिवील नहीं करती जो हमने एक्सपेक्ट किया था। अगर आप उरी के साथ फिल्म को कंपेयर करके देख रहे हो या फिर उस वजह से फिल्म देखने का प्लान बना रहे हो, वहीं रुक जाओ, वो अलग टाइप का सिनेमा था, यहाँ वैसा कुछ नहीं होगा। एक्शन है फिल्म के अंदर, पेट्रियाटिज्म भी है, इमोशंस भी हैं, लेकिन वहाँ पे सिनेमा मासेस को अपील करने के लिए बना था। ऐसे सीन्स जिसमें शोर मचाते हैं लोग, जबकि यहाँ शांति के साथ हर सीन फील किया जाता है। शायद ये बात आप ऑलरेडी 1000 बार सुन चुके होंगे, लेकिन 1001 बार भी बोलूं तो कम पड़ेगा कि sam bahadur को देखने का सबसे बड़ा रीजन सिर्फ एक है, द vicky kaushal की परफॉर्मेंस। नाम के आगे द इज्जत के लिए नहीं लगाया, बल्कि इसलिए लगाया जो एक्टिंग इन्होंने इस फिल्म में की है वो दोबारा कोई नहीं कर पाएगा। एक चीज होती है हीरो बन के किसी फिल्म को चलाना, दूसरा होता है उस कहानी के हिसाब से खुद को फिल्म में गायब कर देना। जब पब्लिक सिनेमा में इतना खो जाए कि रियल लाइफ एक्टर को ढूंढ ही ना पाए, सिर्फ उस कहानी के लीड कैरेक्टर के नाम से आपको पहचाना जाए। vicky kaushal का बोलने का तरीका, देखने का स्टाइल और चलते वक्त बॉडी लैंग्वेज, सब कुछ सैम मानेकशॉ को जिंदा करने का काम करता है।
इतना ज़्यादा जस्टिस शायद ही किसी दूसरे एक्टर ने रियल लाइफ कैरेक्टर के साथ किया होगा जितना विकी ने sam bahadur के साथ किया है। इससे बड़ा कॉम्प्लीमेंट शायद दूसरा कोई हो नहीं सकता कि दो घंटे विकी की एक्टिंग देखने के बाद रियल लाइफ मानेकशॉ को सल्यूट मारने का दिल कर रहा है मेरा। बट फातिमा एज इंदिरा, इनका रोल थोड़ा जचा नहीं मुझे। मतलब जो काम बॉबी देओल ने किया है ना animal के अंदर रणबीर के सामने खड़े होके, वो face off Manekshaw versus Indira वाला इस फिल्म में थोड़ा वीक सा रह जाता है, क्योंकि फातिमा एज एक्टर vicky kaushal के आसपास भी नहीं है। तो बॉस sam bahadur को पाँच में से साढ़े तीन स्टार्स मिलेंगे। पहला no nonsense cinema pure content, दूसरा दो घंटे में काफी सारे इवेंट्स को कवर कर दिया जो मानेकशॉ का इंपॉर्टेंस याद करा देंगे हर किसी को। तीसरा performance of life time the Vicky Kaushal show, national award पक्का है। आधा meghna gulzar का vicky kaushal को सही ढंग से इस्तेमाल करना, चेस के गेम में सिर्फ गोटी नहीं उसको चलाने वाले को भी क्रेडिट मिलना चाहिए। नेगेटिव्स में एक स्टार कटेगा, दो घंटे बाद भी sam bahadur के बारे में कुछ ऐसा नहीं मिला जो इंटरनेट पर पढ़ा नहीं जा सकता। और आधा फातिमा की casting as Indira Gandhi weak है, इवन बाकी दूसरे एक्टर्स भी ज्यादा नोटिस में आते नहीं है। वन मैन शो की वजह से फिल्म हल्की हो गई। animal vs sam bahadur, ये क्लैश सिर्फ उन लोगों के लिए है जो बॉक्स ऑफिस नंबर गिनते हैं, सच्चे सिनेमा लवर्स के लिए तो पार्टी है ये, त्योहार, फेस्टिवल। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पर भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.